मिश्र जी भारते इंदू मंडल के प्रमुख लेककों में से एक थे इन्होंने हिंदी साहित के विविद रूपों में सेवा की वे कभी होने के साथ साथ एक बेहतरीन मौलिक निबंद लेखक और नाटक कार थे अठारा सुतरासी में अपने कई मित्रों के सायोग से मिश्र जी ने ब्रामर नामक मासिक पत्र निकाला यह पत्र अपने रूप रंग में ही नहीं विशय और भाषा शैली की दृष्टी से भी भारते इंत्य युग का मशहूर पत्र था प्रार्थना शितक, प्रेम पुषपावली, मन की लहरादी इनकी प्रमुक रचनाएं हैं 1901 में आजी के दिन भारती जनसंग के संस्थापक श्यामा प्रिसाथ मुखर जी का जन्भुआ था डॉक्टर मुखर जी 33 वर्ष की आयू में कलकत्ता विश्व इद्याला में विश्व के सबसे कम उम्र के कुलपती बनाये गए थे पिता के निधन के बाद कलकत्ता उच्छ नियायाला में एडवोकेट के रूप में अपना नाम दर्ज कराया 1926 में लिंकन सिन में अध्यन करने के लिए मुखर जी इंगलेंड चले गए और 1927 में बैरिस्टर बन गए जिस समय अंग्रेज अधिकारियों और कॉंग्रिस के बीच देश्ट की स्वतंतरता के मुद्दे पर बात चल रही थी और मुस्लिम लीग देश के विभाजन की अपनी जित पर आड़ी थी श्यामा प्रसाद मुखर जी ने स्विभाजन का कड़ा विरोध किया 1935 में आजी के दिन बहुत धर्म के दर्म गुरू दलाई लामा तेन जिन ग्यात्सो का जन्म हुआ था बहुत धर्म दुनिया के धर्मों का चोथा सबसे बड़ा धर्म है जिसके 375 लाक अनुयाई है बहुत धर्म के धर्म गुरू को दलाई लामा कहा जाता है तेंजिन ग्यात्सो तिबबत के राष्टाक द्यक्ष और आध्यात में गुरू है 1954 में तेंजिन ने चीन यात्रा पर शांती समझोता और तिबबत से सैनकों की वापसी की बात को लेकर माओ, जेडांग, डेंग, जीयोपिंग जैसे कई जीनी नताओं से बातचीत करने के लिए बीजिंग गये थे लेकिन सम्मेलन असफल रहा तिबबत पर चीन के हमले के बाद दलाई लामा ने सैयुक्त राष्ट से तिबबत मुद्दे को सुलजाने की अपील की है सैयुक्त राष्ट महा सबाद वाराई संबन में 1961, 1961 और 1965 में तीन प्रस्ताव पारित किये जा चुके हैं 1987 में तिबबत की खराब इस्तिती का शांती पूर्ण हल तलाशने की दिशा में पहला कदम उठाते हुए दलाई लामा ने पांस सूतरी शांती योजना प्रस्तुत की आज एक दिन 2000 में लंडन के पुलिस ने बिर्टन के प्रधान मंतरी टोनी बिलियर के बड़े पुत्र योवान को साबजिनिक जगें पर अत्याधिक शराब के नशे में होने के वज़े से घरफतार किया था 16 वर्षी योवान लेस्टर स्कुएर में देर राज शराब के नशे में जमीन पर पड़े पाए गए थे माना जा रहात है कि इस गटना के बाद टोनी बिलियर और उनकी पत्नी शेरी बिलियर को बड़ा धक्का लगा था क्योंकि वो अपने बच्चों को लेकर खासे जागरोग और सक्त रहे थे योवान के रिया होने के बाद प्रधार मंतरी का अर्याला से जारी एक बियान में कहा गया कि योवान को इस गटना पर दुख है और उने खेद है कि पुलिस को असुवदा हुई आज ही कि दिन 2005 में लंदन को 2012 में होने वाले उलम्पिक खेलों की मेजबानी मिली थी आयोजन के प्रबल दावेदार माने जार रहे पेरिस को 50 वोट मिले थे जबकि लंदन को 54 वोट मिले थे इस से पहले मॉस्को नियुवार्क और मैड्रिट की दावेदारी खारच कर दी गई थी बिर्टन के ततकाली इन प्रधान मंत्री टोनी बिलेर ने इस फैसले को अतिहासे करार दिया था लंदन की दावेदारी पेश करने वाले लॉड की बेतरीन पेशकर्ष के बाद लंदन की दावेदारी मजबूत हो गई थी 1948 के बाद यह पहला मौका था जब बिल्टन में ओलम्पिक खेलों का आयोजन होना था